नमस्कार, मैं हूं shitanshu misra और आज मैं एक कविता सुनाऊंगा आपको। कविता का शीर्षक है मानव गंतव्य। इसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से एक मनुष्य अपना जीवन निभाता है और निभाते निभाते वो बहुत कुछ इतना ज़्यादा खो जाता है अपने जीवन में कि वो भूल ही जाता है कि उसके जीवन का असली लक्ष्य क्या था। सभी धर्म बताते हैं कि हमारे जीवन का लक्ष्य कहीं ना कहीं भगवान के पास जाना है, एक मोक्ष को पार प्राप्त करना है। और मनुष्य का जो शरीर होता है वो सबसे अच्छा साधन होता है मोक्ष को प्राप्त करने का। एक किसी जानवर का शरीर मोक्ष को प्राप्त नहीं कर सकता, वो उतना कर्म नहीं कर सकता, वो उतने प्रयास नहीं कर सकता कि उसे मोक्ष प्राप्त हो सके। तो मानव गंतव्य में आपको सबसे पहले बताएंगे कि साधारण जीवन कैसे चलता है, फिर मनुष्य क्या करता है, पैसे के पीछे भागता है, अर्थ के पीछे भागता रहता है और अल्टीमेटली जीवन का अंत हो जाता है। जीवन का अंत होने के उपरांत हो सकता है उसे एक कीड़े का जन्म मिलता है, तब उसे याद आता है कि हाँ, वो मनुष्य का जीवन अच्छा था जिसमें हम कर्म कर सकते थे और मोक्ष की प्राप्ति की तरफ थोड़ा सा बढ़ सकते थे। तो देखते हैं मनुष्य साधारण जीवन में क्या करता है। हर्ष उल्लास है, भोग है, विलास है। हर्ष उल्लास है, भोग है, विलास है, आह है, वाह है, रंग का प्रवाह है। हर्ष उल्लास है, भोग है, विलास है, आह है, वाह है, रंग का प्रवाह है। परम क्रीट कामना, क्रीट मतलब मुकुट, परम क्रीट कामना, व्योम की है कल्पना, कल्पना वो बो रहा, कल्पना संजो रहा। प्रबल उसकी चाह है, कामना अथाह है। प्रबल उसकी चाह है, कामना अथाह है। मार्ग कठिन आ गया तो चक्रवात छा गया, मार्ग कठिन आ गया तो चक्रवात छा गया। सत्यता की मुक्ति से, किसी भी युक्ति से, बाट सरल बन गया, चक्रवात थम गया। तो कोई भी मार्ग वो अपना लेता है अपने मार्ग को सरल करने के लिए, चाहे वो भ्रष्टाचारी भ्रष्टाचार हो या दुराचार हो, कोई भी मार्ग वो अपनाता है और अपने कठिन मार्ग को सरल करता है। तो मार्ग कठिन आ गया तो चक्रवात छा गया। अर्थ जीवन अर्थ है, दूजा सब व्यर्थ है। धन संजोता रह गया, नया जन्म हो गया। क्रीट की थी कामना, कीट बन के रह गए। क्रीट की थी कामना, कीट बन के रह गए। सांसारिक को परम भोग समझ वे दिन चले गए। मूल्यवान अर्थ थे उस समय समर्थ थे, मूल्यवान अर्थ थे उस समय समर्थ थे। मोक्ष मार्ग भंग है, व्यर्थ मानव अंग है। जन्म का मुख्य लक्ष्य भोग बन चला गया, मोक्ष का सरल सरल पक्ष भोग बन चला गया। जन्म का मुख्य लक्ष्य भोग बन चला गया, मोक्ष का सरल पक्ष भोग बन चला गया। काम रहित कर्म हो, अब करना क्या चाहिए जीवन में? काम रहित कर्म हो, सत्यमुखी धर्म हो, सदा यही आस हो कि सत्य का ही वास हो। न धन अधिक न दीन हो, किंतु छल विहीन हो, मुक्ति पथ का त्राण हो, इसीलिए ये प्राण हो। मात्र पुण्य युक्त कर देंगे तुझे परम मोक्ष की सिद्धि। हे मानव, कर पुण्यों में वृद्धि, कर पुण्यों में वृद्धि। धन्यवाद।